करते हैं पहले हम डिस्कॉस कर लेते हैं करसर के उपर करसर को डिस्कॉस कर लेते हैं कि यहां पर करसर को डिस्कॉस कर लेते हैं लेट स्पोस मैं यहां पर कह रहेता हूं मैं एक डिव लगा रहा हूं डिव को मैंने क्लास दे दी क्लास में यहां पर दे रहा हूं एक्स वाइजर यह डिव मेंने बंद किया और दिव के इंदर में लिख रहा हूं हावर यू ओके यह मैंने लिख दिया यहाप कुछ रंग करके डिस्प्लेय में नज़र आएगा दन आपको यहाँ पर हावर यू नज़र आ रहा है इसको जूड़ जूम कर लेता हूं अभी दिख यहाँ प्या पर कौन सा क्रसे नजर आ रहे है इस वान यहाँ पर यहाँ पर छिज starch करना चाहूं मैं यहां पर लिखता हूं किस पर लगाना चाहर हो मैं करशर करशberries कर्सर लिखके यहां को सारे कर्सर निज़रा रहा है यह काफी ज़्याद है क्लियर मैं यहां पर लेट्स पोज चलो यह वाले जूस कर लेता हो हैल्प मैं लिख देता हूं कर्सर यह प्रावर्टी लग किस पर रही है एक्स वजएट एक्स वजएट किसी क्लास है डिफ की अब यह कहां पर करते रहेगा बस बिलकुल अगर आप जिस्ट हावर यू पर आओगी और लेकिन डिफ की जो वेट होती है वह 100% होती है मतलब यहां पर भी आपको यह आ रहा ही देखो डिफ की वेट कितनी है तो यहां अगर उसको मिलेगा इसकी जब नीचे आएगा ना इदेखो खतम हो गया नीचे नहीं आ रहा गहीं लेकिन अगर इस पर लाते हैं अब वो मेरा वह वहाला खताम हो गया कि दन बढ़ यहां तक कोई मसला इस सनगे काफी साथ है जिसना आपको मैं कहाता कर में पीधार बैक्रों कलर रहा तो कुछ बऄ कर रहना है जिस जितना मेरा पी होगा उतना कलर आए गा इस तरह कर यह आ रहा रहे है अचा हमने तो इस रणी करना होगा हमने क्या करना है क्या करें हम बोडी बेर यह नहीं चैर रहा इसके साथ लिख देता हूं मैं राकेट अब रेकिंग इट आप एक एक इसने कुछ कहा था मुझे अच्छा कोई और लगा के देख लेते हैं अगर यह नहीं चाहिए रहा हूं इसको रिफ्रेश करते हैं विवित्व बेट यूड लगख देख लुडाव विवाल थै। बीवाल थै। आपके बैटर है आप उसके साथ बॉड़ी यूज़ना करें एस्टेमल यूज़ करें तो जार रहा है बॉड़ी के साथ वह नहीं चला रहा है यह देखें यह आपको डिफ्रेंट करसर बदा रहा है देख रहे हैं यह हमारा कॉन से वाला है और स्क्रोल अगर मैं यह लिख द करसर कौन साथ है उपर आरह रहा है ठीक है और इस सवागर के डिफ्रेंट्ट है यह बाकि बाप लोग खुद देख लेगा काफे सारे करसर है इंको बवन बैवन लगा के देख लिएगा यह सैल वाला कौन सा होता है एक्सल के अंदर यह वाला होता है ना ओक और इसमें कॉपी वाला किसे नहीं होता है प्लस ठेक है अच्छा जो मिन जो माउट यह जो माउट मैंने लगाई है जो माउट को सिंबल आगे अच्छा इसमें ना एक और होता है काफी जाद थारे देंगे ना वेट वाला कौन सा आपका हुँँगा भी लोटिंग नहीं होरा है यह वीट वाला है क्लियर इसे उद्हें करके इन्होंने कौफी दिये में असली यहीं करते हैं वो अपने ही बनाते हैं अच्छा वर्टिकल टेक्स्ट का मुलब क्या होगा कौन सा है करसर आई वाला सिंबल आएगा लेकिन वर्टिकल ह इसना स्लेक्टिशन होती ना आपकी वर्टीकल टेक्स का आया यहां पर सकते हैं यह पॉइंटर तो बाइट फॉल्ड पॉइंटर ही होता है यह अगर हम लेट्स पोज यह नान यूज़ कर देते हैं डेस्मीन आपको यहां पर कर से रहा है उपर देखो चैकर हो यहां तक आ यह यहां पर क्या हो गया आपने डीस है अपने जोंसी बीर्यूस कर दें अगर आप चाहरे यह जगहाठे ना आए आपके लगाए तो इमिज के ऊपर लगा दो करसर जब लेकर जाओगे तो आपकर करसर का ही हो जाएगा क्लेर बाद यहां तक यह काफी जाद है यह आप इसमें से देख सकते हैं अच्छा हट जगा ने प्रॉबर्टी होती है इन हैरिट के पर में अपको भी समझाता हूं अच्छा अब आज यॉर्ल के यॉर्ल होता है अगर हमने अपना कस्टम लगाना है यहां पर आता हूं मैं लगा रहा हूं ठीक है आपने जो भी मिज़ रखनी है लेकिन उसका बैगरॉंड ना हो इसके बाद आपने इसके बाद यहां पर लिख देना कॉमा लगा के आउट हो हुआ हम जी चेक करें यह वाल इमिज दिखाएगा क्लियर लेकिन इसका बैक्राउंड है तो देखें वाइट आ रहे हैं आपने वह रोना है इसका बैक्राउंड क्लियर यहां ता कोई इस्यों अच्छी है पर लगने हैं अच्छा अब हम आ जाते हैं नविगेश्ण के उपर नविगेशन के चीजे वर्टिकल नविगेशन हम देख लेते हैं वर्टिकल नविगेशन में डिफ के तुरू बनाता हूं उसका मैं आपक्ले कर देता हूं मैं यहां पर डिफ बना रहा हूं इस डिफ को मैं यहां पर class दे देता हूं let's suppose navbar लिख देता हूं इस डिफ के अंदर मैं a tag लगा देता हूं h दे देता हूं यहां पर मैं यहां पर लिख देता हूं let's suppose home about us और कौन से यूज करें हूं साइट मैप इसमें बीच में आ रहा है जिसका नाम है यहां से खतम कर देता हूं यहां पर ले आता हूं एक और आ रहा है जिसका है एक नाम प्रोड़क्ट अप्रोड़क्ट के नीचे ड्रोपडाउन आएगा है यह नहीं ठीक है अब भी अगर मैं आपको इस तरह करके चिलाता हूं और यहां पर आपको दिखा देता हूं तो आपको उस्था करके नज़र आ रहे हैं क्लिर मैंने स्वेल आना है आप ड्रोपडाउन में लब प्रोड मैंने डिफ बनाद ही ड्रॉपडाउन की क्लियर मैंने इसको रखना है इस डिफ के इंदर में जिसको डॉपडाउन लाना होगा ना मैं उसके लएक डेव लगाऊंगा और प्रोटेट्स को लगाऊंगा अब अब लेट्स अब आप काऊगे मैंने इस अब आपको दुबारा वो नाम देके ना दुबारा प्रोपड़ी सारी बतानी पड़ेगी तो नाम सेम दीजेगा इसको भी आपे डॉपडाउन करना और उसके इंदर ले आएगा अच्छा इसको हम यहां यूज करेंगे बटन उस बटन की रिजन यह है ताकि वह क्लिक होके नीचे है ओके ताकि वह क्लिक होके ओपन करें मैंने यहां पर बटन यूज किया है और बटन को मैं यहां पर दे रहता हूँ बटन प्रड़क्ट इस बटन को भी क्लास दे रहता हूँ इस बटन किसका है ड्रोप डाउन का अच्छा एक और इसके अंदर डिफ मना लेते है इस डिफ के अंदर मेरा बिसिक लिए टैक दोबारा लगा रहा हूँ अच्छा अब मैं यहां पर दे रहता हूँ यहां पर दे देता हूँ लेट्स पोस प्रड़क्ट देता हूँ लेपटोप स्मार्टफोन फमेडन वोर इस पोस्मेन यह दे दिया हैँ थीक है और इसको में यह पर इसदिंव को मैं नाम रख देता हूँ तो यांप ले से तो रॉप दाउं डरॉप डाउन संडीम का नाम से जो भी आप अब से रखना की दोभन सब्क्रीव जो मेरा drop down होडा code होगा ना बागी सारा मेरे डिव बनाई है navbar की उसके नसारे में a लगा रहा हूँ अगर simple बनाना है अगर आपने drop down होडा काम करना होगा तो एक div बनाओ उस div के अंदर वह बढ़ा बट रखतो वह मैंने गया लग दिया product और इस product के अंदर में एक div बना रहा हूँ जो इसका content है जो product के निचे दिखाने ना वह मैंने इस तीक अंदर बता दिया तो यह पूरा drop down डिजाइन कर दिया हमने अगर एक दुबारा बनाना होगा तो फिर आप यह सेम कोड रिपीट करोगे और class का नाम सेम रखोगे यह नाम कुछ भी रह सकते हैं मैंने अपनी तरफ से नाम रखा ताकि एज़ी हो मेरे लिए अच्छा अभी कुछ और पूर्ट ना इसना करके आ रहे हैं अब इन दौन से सबको एजिस्ट करना हमने करते हैं इनको एजिस्ट इसके थिरू में प्रॉप्टे लगा रहा हूं मैं डॉट लिखता हूं मैं वार की प्रॉपड़ी हमने बतानी है डॉट लिखता हूं प्रॉपड़ॉन की प्रॉपड़ी हमने बतानी है डॉट लिखत property लग रही है लेकिन यह home और about us को आप catch up नहीं कर सकरें एक तरीका तो यह होगा कि आप लिख दो यहां पर dot nav bar a इसका मालब क्या होगा यहां लेकिन इतना बड़ा काम हम क्यों करें इसके लिएजी नहीं है हम यहां पर लिखते है class inner जो हमने last time भी use की थी यहां भी class में दे रहता हूं इनर और और कुण सा मारे पास this one class inner और इसको भी class दे रहता हूं इस वाले को भी portion को हम बात में देखते हैं इसके अंदर भी है इसको हम बात में देखेंगे ठीक है मैंने इनरे class देदी तो इसके battery है मैं इसकी जगह यहां पर क्या लिख दूँगा clear अब मैं यहां पर प्तार जाता हूं इस navbar को में एक navbar का मुलब क्या होगा मेरा इसको मैं यहां पर लिख दूँगा जस्ता बैक्राउंड कलर बैक्राउंड कलर इसको मैं दे रहता हूं यहां पर रिस पॉस्प्राइड यह मैंने कलर सो कर दिया clear और एक प्रोबर्टी इसको मैं लगा दूँगा ओवर फ्लो रिड़न की ताक्के इसके मजीद दर काम होगा उसमें मसला ना है अच्छा अब यह इनर कौन सी प्रोबर्टी है अब देखो मुझे इस का ना इस navbar की मैंने विट तो नहीं कम करनी है कुछ करना तो नहीं इसके साथ 100% मुझे नहीं अच्छा इसको खतम कर लेते हैं तो किसना खतम करना है हम बोडी लगा लेते हैं ताकि यह मुझे डिस्रप कर रहा है इसको भी हम सुर्ण ठीक कर लेते हैं पैडिंग पैडिंग जीरो पी एक्स एंड मार्जन जीरो एक्स ताकि यह जो स्पेसिंग आए इनको साथ रजेस्ट करते रहें यह भी आपका ओके होगी है अच्छा अब आज जाते हैं टेक्स के उपर हमने बैक्रॉंड रॉंड कर दिया लेकिन टेक्स को भी हमने सेट नहीं किया अब किस्थे कर लेते हैं टेक्स को यह हमारी कौंसी क्लास होग इसमें इनर की इनर पे मैं प्राबर्री कौंसी लगाता हूं यह कौंसे वाला इनर है मेरा यह हों अबाउट आस और साइट मैप और कॉंटेकट अस बास यह इनको हेंडल नहीं कर रहा है इस बटन को और इस smart phone accessories को handle नीं कर लेगे । इस inner पे में क्या class लगाता हूँ इस inner आप कहा देता हूँ कि color कर दो white और क्या करवाना है color white करवा देते हैं यी देखें color हो गया white यह line आरी है इस line लो खटम करना है मैं आपले देता हूँ क्या property लगाँ होंगा टेक्स डेकुरेशन लाइन खतम करने के और लाइन लाने के एक बात है अच्छा इन्हेरेट की प्रॉबटी देख रहे हो हर किसी के अंदर रहे हैं यह इन्हेरेट में भी आपक्लियर करता हूं देखो लाइन खतम हो गई और क्यों सी प्रॉबटी लगाएंगे प्रॉबटी लाइफ लगा देता है दसी लगाएं और पैडिंग इनकी पीच में जो पैडिंग है वो में 20 पिक्जल दे गदेता हूं आग बद्लस दिस्प्ले लगाएंगे इस्प्ले कहों सा लगाएंगे नाइँ डिस्प्ले ब्लॉङ हमने लगा था वर्टीकल में सा था क ब्लोक का मलब होता है इसको डेव बना जाए देव का मलब क्या होगा एक लाइन में एक आएगा हम ये वर्टिकल नहीं बना रहे हैं को उसी बना रहे हैं हो इसको सेंटर में भी कर देते हैं यहां पर लिख देता हूं वह तैस्टलाइन चेंटर कर देते हैं टैस्ट्सिंटर का मथब होगा यह आपको अट्रमेटिकली टेक्स सेंटर में आएका और कुछ थैंट अब आज आते हैं दोपडान में रहे हैं कि बटन की ब्यूद बेटिन ट्रॉप क्रोफ बात कर लेतें ब्यूद ब्यूदें ब्यूद ट्रॉप जो मेरा है ब्यूद ट्रॉप आपको जा इसका separate color तो नहीं होगा तो product हमने यहां पे शोग तरवान है लेकिन इसका मदलब क्या होगा कि इसका color भी वही होगा जो यहां का color है ठीक है लेकिन इस button को थोड़ा मुझे adjust करना पड़ेगा मैं यहां पर कर देता हूं इसका background color जो है आप लिख रहे हो background color red okay क्यों रेड लिख रहे हो क्यों आपने उपर प्रिका होगे उसका background color क्या है रेड है यार इस बैटर यह नहीं है इसकी जगह हम यहां पे लिख दें है इन्हेरिट इन्हेरिट से मेरा मतलब यह होगा कि जो इसके parent का color आ रहा है इसने वो प्रिक करना है अब यह basically ptn drop down कहां पर इसका parent कौन से है drop down का प्रिकार कहां से आ रहा है इसको पे इसका parent कहुं से color आ रहा है red आ रहा है तो इसने automatically क्या pick कर लेना यह हट जगह की बात किसी property की बात करो आप में अगर let's say parent को phone size लगाएगा 16 point और अंदर जागे आप 16 point ना लिखो लिख दो inherit उसका फाइदा यह होगा कि अगर आपको नहीं चगा से change किया है हाट चगा से automatically क्या हो जाएगा आपको हट जगा जग खुद बाखुद 16 16 या 18 18 नहीं करना पड़ेगा बाद में एक दफ़र यह आपने कर दिया कि जो मेरे पेरन का size है ना मैंने वही pick करना है तो क्या यूज कर लो inherit inherit का समझ आ गया अब inherit का मलब क्या होता है अच्छा ही भी lines आ रही है आगर कौन सी प्रप्टी लगांगा और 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 कौन सी प्रप्टी लगांगा हो गया कटम ठेक है अच्छा अब यूज लैप्टॉप स्मार्टफून और यूज आ रहे हैं इनको मैंने बाइड डिफॉल नहीं दिखाना अब यह किस कि की हैं डिस्प्लेए कॉंटेंड के दिरा रहे हैं इसको मैं यहां पर क्या कर दूंगा डिस्प्लेए यह नजर ना आए नजर आ रहे हैं अब हमने दुस्री प्रॉप्टी इसमें लगा के देखते हैं इस बीटीन ट्रॉप को भी यहां पर लगा रहता हूं फ्लॉट लफ्ट क्लिए अच्व की उपर की तिरफ क्यों जा रहा हैं यहां यहां जो संट वहां आज इसको देख लेते हैं अभी ओके यह आपका ड्रॉप डॉप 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 के इंदर किस drop down के इंदर में कौन कौन सी properties लगाँगा इस से पहले इस drop down की तरफ आने से पहले अभी हम just simple वाला design कर रहे हैं इस design हमारा होगे simple वाला और कौन सा हमने लाना इसके उपर एक लाना होगा hover तो क्या लिखोगे यहां पर dot inner hover और इस hover पर कौन सी property लाना चाहोगे मैं लग देता हूँ background color black कर देते हैं let's suppose और मैं कोई property नहीं ला रहा हूँ कुछ मसला आ रहा है यहां पर अब इसकी तरफ आ जाते हैं अब इसकी तरफ कौन से यहां पर properties लगानी है क्या क्या है कहां प्या है वो बात की बात है पहले इस बटन को मिझे adjust करना होगा इस पर क्या property लगानी पड़ेगी मार्जनाली बात नहीं कीजेगा उसे सोचो कि अब यह लो मैंने कोड़ ओपन कर दिया है आएं कहां पिजिनी गलास क्या थे उरी कोड़ कहां पिर लिखना है इस वाज़ देश्य हुआ रहे हैं और को इसके लाभा कहां पर डॉप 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 बॉप बॉटन को गोड है यहां तक बात क्लिर है अच अब हम बात कर लेते हैं टेक्स साइज पर इंक्रीज कर लेते हैं कि मैंने जूम क्या हुआ है टेक्स्ट इस नहीं होता है फॉंट साइज है फॉंट साइज में दे रहता हूं 20 पॉइंट कि यहां कोई इंक्रीज हो गया और किसका इंक्रीज कर नाम ने अब डॉट अन बटन का इसका मैं यहां पर कार देता हूं पॉंट साइज कि टॉंटी पॉइंट कर सकते हैं लेकिन यह मैं किसके उपर लगा रहा हूं इनर पर इनर इसका पेरेंट नहीं है इसका पेरेंट नहीं है चैक करें इसका पेरेंट यह आ रहा है एक ड्रॉट आउं और इसका पेरेंट कौन सा रहा है कि टैग यहीं पर बंद हो रहें एक अच्छा आप मुझे बताओ और कौन कौन सी प्रोप्टी लगेंगी अब्यूंग अब इसका प्रोप्टी यह मेरा डिजाइन हो गया है मैंने यहां पर कर दिया नजर आ रहा है अब इसके लिए मैं क्या डिजाइन करूंगा वह की बादें बाद है पहले इसका दो मुझे बताओ इसके अपर में के नामें यह टेक्स आपका इक्वल नहीं हो रहा है कि चेक करें गोर से इस नहीं फॉन फैमिली का इस्व नहीं है इस नहीं है यह ना और फ्लोग वाइसे आ रहा है यहां पर एक हम दे रहते हैं लेट स्पोस्ट रॉप डाउन के अंदर हम दे रहते हैं ताकि तो मैं यहां पर लिख देता हूं फ्लॉट लेफ्ट और अवर फ्लॉव हुआ है यहां पर फ्लॉट कर देता हूं नहीं अ प्रॉट पेटर अलवाइट अवर वाइट सट्वर्ट पॉइंट बॉडर एक होगे एक प्रॉपर्टीज में एक होड्ल लगनी है हमारी है इहां पर विच्वन इस बॉर्डर प्लास इसको में इनन लगा रहा हूं भी साइं में थरोंगे सिर्टल इसली बन जाती है जो झाती है सब्सक्राइज युल-धाईज द़ॉ युएल-धाईज एकी बात है टैक का नाम बग जिफरेंट है प्रापरटी में CSS की बाद इसके उसमें प्रापरटी तो लगाऊज है ना तौ समें भी कि इसमें प्रोपड़ी ही लगेंगी इसमें को अधर डिफेरेंस आना है यह जो ड्रॉपड़ान होता है यह तरह ट्रिकी होता है आपको तुमक्या आपने इसमें देखना पड़ता है जो सिंपल होता है नविकिशन वह हैंडल करना बहुत इस आपके लिए जहां पर को लिए करकते हिं कि एक बना सकते हैं तके बना सकता है को मैं इसको बना सकते हूं डेवके तुर कोई शुन है ऐसे टाग यूज करूं कोट स्टाइल है मैं आपको सब कहता हूं किसी का सेम नहीं होता है अर्श इस या कोडस टायल के होता है इस डिफ्रेंट होता है हां आप बताओ कॉन सी प्रोपटी लगाने जाए मुझे क्या नाम है इसका हम्जा हम्जा थोड़ा गैस्त कर नायर कर गिता है अथा है उटाक प्राइब करने हैं लिए दो बढ़ा है जिसमेना एक आउटलाइन है और सब्सक्राइब मार्जन जिरोपी एक्स कि नेक्स्ट हम आगे मूव करते हूं इसको मैं भी देखता हूं कि यह मेरा ड्रोपड़ान कॉंटेंट है इसको मैंने बार डिफॉल्ड क्या किया गया है डिस्प्लेइ और कौनसी प्रोपड़ी लगांगा बार्टिफॉल्ड डिस्प्लेए में नजर नाए और डिस्प्लेइ कॉंटेंड का जो मेरा बैक्राउंड कलर है बहुत जो ड्रॉप दाउन में नजर आएगा उसा कलर में यहां पर कर देता हूं ग्रेट कर देता हूं और इसके लावा इसकी जो वेट्थ है वह 100 परसेंट तो नहीं होगी ना इसकी वेट्थ में कर देता हूं 150 पिक्जल ठीक है और इसके लावा और फ्लॉट आपको नजर आए हैं सॉरी फ्लॉट कहा रहा हूं इसकी पोजिशन जो होगी वह एप्सलीट होगी उसी जगह पर नजर आए जहां पर इसने ड्रॉप डाउन होना है अच्छा यह आपकी प् कि जब मैं इस पर लेकिया हूं माउस हां लेकिन यह किस चीज़ की है यह है मारी डॉट जब मैं ड्रॉप डाउन बटन ड्रॉप डॉप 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 content जो है वो किया हो जे? display करे, block में, इसको मैं block में क्यों कर रहा हूं? क्यों कर वा कि वारिकल है, good, display block, by default इसको मैंने none किया हो है, इस नहीं करके इसको मैं क्या कर रहा हूं display, block, अब में इसको चलाता हूं, या ब कुई आ रहा है, नजर आ रहे हैं अब इसको भी set करना है भी हमें बागी हमने grey color किया है और बागी क्या किया इसको black यहां तक कोई मसला इसका महलब यह हुआ कि जब इंड्रोपडाउन किया तो यह मेरा ब्लॉक में आ गया हम अलब एक डेव बन गया अब यह एक में क्यों आ रहे हैं यह को फो जिसका जवाब दें किसी इसको मैं यहां पर लिख देता हूं डिस्प्ले लॉक और कलर मैंने सेट कर दिया बैक्राउंड फॉन गलर तो इसके तुरू करेंगे ना चेंच कालर क्या करते हैं लेट स्पोर्ज येलो अब यह चेक करें मौस लेकर आ रहा हूं क्लीर और कौन कौन सी प्रबबबटी बागी सारी प्रबबबबटी है जो इसकी में आपने लगाई थी वो पौन कौन सी लगाई थी इस सारी प्रबबबबटी लगाई थी यह पकाफी कर लेता हूं इस इंदर लगा रहा ह flour white हम change कर रहे हमने कौन सा ट्रय यूस्ट sugar यहां प पॉइंट अब यह चेक करो फिर इस नहीं आ रहा है यह मैंने लगा ही कहा भी प्रोपरटी अच्छी सोरी सोरी फ्लॉट नन फ्लॉट नन फ्लॉट मैंने लेफ्ट कर दिया था उसकी बाद से यह आ रहा था मसला हो गया यहां ते क्लियर और कि एभी आप अब यह आपकर इस पर भी हमने का प इंआ इस पर हवर कौन सा आना है या इस पर कैसे लेकर ऑंगा वह में क्शन सबत्ब्राइब को मा लगा Clinic कि मैं आपे काऊं कि जब मैं drop down पे hover लेके आऊं ठीक है जब मैं drop down पे hover लेके आऊं तो मेरा जो button है button drop down है उस अगल रखे होजे black होजे clear बात यहां तक done कोई मसला है यहां तक अब कौन से वाला रहा गया inner वाला अच्छा अब inner वाला कैसे करेंगे handle वो हमारा simple सा है वो हमारा inner ABC का है अब मैं यहां पर लिख देता हूं कि अगर मैं inner ABC पर hover लेके आऊं तो इसका बैक्राउंड क्लर हम क्या कर देते हैं इसका हम बैक्राउंड क्लर क्लर कौन सा करें है let's close green कर देते हैं inner ABC हाँ inner ABC पर ही करना है ठीक है बन गई कोई मसला इस समय जाई ही चीजे प्रोप्रटी जो मैंने लगाई है मैं आप लोगों से पूछ रहा था कि आप लोगों सोड़ा मुझे गाइड करो थोड़े बच्चों ने चीजा गाइड किया था मुझे इन ब्लाइं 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 ब्लॉक यह वोगरा हूं यहां था कई मसला हूं कुछ पूछ रहा है बूछ हूं तो पूछ रहा है कि इसका उक चाहिए लगाते है वह पूछ शॉब लगाते हैं वह बूट्राप की होती है वोट्राप की है वह इस पे बीकाफ़ार ऐकन जब बूट्राप पढ़ेंगे तो उसमें बताओंगा और एक फॉंट आउसम भी है API है उसके तुरू भी आते हैं लेकिन अब भी हमने कुछ ना कुछ तो लगाना है ना तो हम लगा देते हैं को जो में आपको कि इसमें ना सारे आते नहीं है अचा समय होगा मेरे खाल से एरो के नाम से नहीं है डाउं अब अब इस नहीं दिखाता है यह यह लगा दें बटन ठीक है यह मेली है ओके यह लगा देते हैं क्लियर थोड़ा गैब देना हूं किसना देंगे गैब किसना देंगे गैब गड़ शुकर यह आद है एंपर सेंट एन बी एस पी एन बी एस पी का मलब क्या होता है अच्छा यह देखो सिंबल भी मिलिया इस पी अगर हमने जितनी स्पेसिस देनी है क्लियर बात यहां था इस सिंबल आपको मिल गए फड़ी स्पेस जाद है इसको स्पेस को यहां पर खत्म कर देते हैं है अगर आपके सिंफ अगर आप चैंज करना चाहो तो आप जो कि प्रॉपरटी जब मैं मौस लेकर जब मैं आपके यहां पर लगाई ना प्रॉपर दिखाता अगर मैं यहां पर यह ना लिखता ना तो इसे होना क्या था अंदर तो मेरा इदे को black यहां मेरा चाहरा है लेकिन इसके उपर हैलाइट नहीं हो रहा हो तुसलिए मैंने कहा था कि प्रॉपर लगाई थी कि जब मैं इस कॉंटेंट के अंदर हूं तो मेरा यह ज़ग स्वाल हो बहुत कुछ लग सकता है बहुत कुछ लग सकता है यह बाकि आप मज़ीद काम यह आपको लोग खुद की जेगा जो आप लोगों के आडियाज आ रहे हैं आपके माइड में दन ओके नोगर बता नहीं थी एस्टेमल फाइफ में ना फरक यह सारा कोड़ इस नहीं ह करते हैं यहां पर यहां पर यहां से नाविकेशन चुरूगा और यहां पर यहां से नाविकेशन चुरूगा और यहां मेरा नविकेशन अकोड़ आकर यहां पर एंड़ रहा है ठीक है वाकि यह जो मैंने आपको हैश ही बताया है यहां मैंने बताया है कि इनकी पेज बना लिंक करोगे यहां भी पेज बनाके इंके साथ लिंक करना इधर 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 इसके साथ तो नहीं होगा साइट मैप और कॉंटेक्ट असके साथ भी क्लियर यहां तक जाए कोई सवाल नो ओकी शोर इधर यहांट जाए दो यहांट करभा है